नमस्कार दोस्तों, ASTRO AMIT चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको अल्फा अल्फा या अल्फला नामक एक पौधे के बारे में बताऊंगा जिसे धरती पर वरदान माना जाता है। अल्फा अल्फा एक अरबी शब्द है जिसका अर्थ होता है पौधों का बाप। आज ढेरों देसी और विदेशी कंपनियां इस पौधे पर अनेक अनुसंधान कर रही हैं और इसे सुपर फूड माना जा रहा है। अल्फा अल्फा को रिजका के नाम से भी जाना जाता है। ये प्रायः गांवों में जानवरों के चारे के रूप में उपयोग किया जाता है। अल्फा अल्फा की जड़ें ज़मीन से लगभग 20 से 30 फीट नीचे होती है। यहाँ उन्हें वो खनिज लवण मिलते हैं जो आमतौर पर धरती की सतह पर मौजूद नहीं होते। अल्फा अल्फा विटामिन, मिनरल्स और अन्य पोषक तत्वों से भरपूर होता है। यह आपकी हड्डियों को ताकत देने के साथ साथ उसके विकास में भी सहायक होता है। इसके अलावा यह स्वस्थ शरीर के रख रखाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसमें प्रोटीन और vitamin A, vitamin B one, vitamin B six, vitamin C, vitamin E और विटामिन के भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा इसमें कैल्शियम, पोटेशियम, कैरोटीन, आयरन और जिंक भी होता है। इसका सेवन इसके बीज का या पत्ते का या इसे गोलियां गोलियों के रूप में बनाकर किया जाता है। किडनी की समस्याओं में, आर्थराइटिस में, मूत्र संबंधी बड़ी समस्याओं में, कोलेस्ट्रॉल का स्तर अगर बढ़ गया है उसमें या स्ट्रोक की समस्या है, इन सब में अल्फा अल्फा बहुत शक्तिशाली औषधि का काम करता है। आयुर्वेदिक और होम्योपैथी दवाओं में अल्फा अल्फा को एक बहुत पावरफुल टॉनिक के रूप में उपयोग किया जाता है। आइए मैं अल्फा अल्फा के उपयोग के बारे में क्रम से आपको बताता हूँ। गठिया के उपचार में हड्डियों के गठन और मजबूत बनाने के लिए मिनरल्स की आवश्यकता होती है। यह मिनरल्स अल्फा अल्फा में भरपूर मात्रा में पाया जाता है, इसलिए गठिया के उपचार में इसका उपयोग बहुत फ़ायदेमंद होता है। अल्फा अल्फा के बीजों का अगर चाय बनाकर, उसे उबालकर चाय जैसा बनाकर या काढ़े जैसा बनाकर गठिया का रोगी इसका सेवन करे तो 10 से 15 दिन में ही उसे गठिया से निजात मिल जाएगा। कैंसर पर नियंत्रण, अल्फा अल्फा या जिसे रिजका के नाम से भी जाना जाता है, इसमें एक विशेष प्रकार का एमिनो एसिड पाया जाता है जो पैंक्रियाटिक कैंसर, ल्यूकेमिया और कोलोन कैंसर से मुकाबला करने के लिए शरीर को ताकत देता है और अगर इसका सेवन नियमित रूप से किया जाए तो इन कैंसरों को शुरू होने से पहले ही रोका जा सकता है। डायबिटीज़ में इसका उपयोग, अल्फा अल्फा ब्लड शुगर के स्तर को कम करने के लिए जाना जाता है। यह ब्लड शुगर को नियंत्रित करने के लिए बहुत प्रसिद्ध प्राचीन औषधि है, इसलिए इसे डायबिटीज़ के डायबिटीज़ को दूर करने के लिए एक प्राकृतिक उपचार माना जाता है। डायबिटीज़ से पीड़ित व्यक्तियों का व्यक्तियों को इसका सेवन जरूर करना चाहिए।
किडनी की पथरी के लिए उपयोग। किडनी से पथरी को दूर करने के लिए भी अल्फा अल्फा का उपयोग किया जा सकता है। किडनी की पथरी को गलाकर निकालने में इसमें उपस्थित विटामिन्स और मिनरल बहुत मददगार होते हैं। इन विटामिन और मिनरल्स को आप अल्फा अल्फा का पाउडर बनाकर या अल्फा अल्फा को अंकुरित करके रोज़ अगर उसका सेवन किया जाए तो किडनी संबंधी रोग दूर होते हैं। डायबिटीज़ के रोगियों को भी अल्फा अल्फा को स्प्राउटेड करके, उसे अंकुरित करके इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। गंजेपन और बालों के झड़ने की समस्या में अल्फा अल्फा का रस और उतने उतने ही बराबर मात्रा में गाजर का रस, इसे मिलाकर नियमित रूप से बालों में अगर लगाया जाए तो इससे आपके बालों के विकास में मदद मिलती है। गंजेपन और बाल झड़ने की समस्या से कुछ ही दिन में आपको निजात मिलेगा। पोषक तत्वों से समृद्ध यह रस बालों के विकास और झड़ने की रोकथाम की एक विशेष औषधि के रूप में काम करता है। मासिक धर्म से जुड़ी समस्याओं में अल्फा अल्फा का इस्तेमाल महिलाओं के लिए अत्यंत प्रभावी असर दिखाता है। अल्फा अल्फा में मौजूद एस्ट्रोजेनिक गुण के कारण महिलाओं में मासिक धर्म के दौरान होने वाले लक्षणों और दर्द को कम करने का बहुत प्रभावी उपाय है। जिन महिलाओं को मेनोपाज के बाद की तकलीफ़ है या मासिक धर्म के समय estrogen हार्मोन्स के कम होने की समस्या है, उन्हें अल्फा अल्फा को अंकुरित करके ज़रूर सेवन करना चाहिए। कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि यह estrogen लेवल को नियंत्रित करता है और बैलेंस करता है। यह महिलाओं से संबंधित रोगों के लिए रामबाण औषधि है। महिलाओं को इसका, महिलाओं को इसका उपयोग करके ज़रूर देखना चाहिए। पंद्रह से बीस दिन में ही उन्हें अपने estrogen लेवल में अच्छा अंतर महसूस होगा। श्वास संबंधी रोगों में अल्फा अल्फा का जूस क्लोरोफिल का बहुत अच्छा स्रोत है, इसलिए यह सांस से जुड़ी परेशानियों को उपचार में कारगर होता है। सांस की तकलीफ विशेष रूप से फेफड़ों और साइनस के कारण होने वाली समस्याओं के समाधान के लिए अल्फा अल्फा के पत्तियों का जूस बहुत असर दिखाता है, कारगर इलाज है। उच्च रक्तचाप में इसका उपयोग। उच्च रक्तचाप का उपचार अल्फा अल्फा के लाभों में एक महत्वपूर्ण लाभ है। इसके सेवन से कठोर धमनियों को नरम करने में सहायता मिलती है, जिससे उच्च रक्तचाप को प्राकृतिक रूप से नियंत्रित किया जा सकता है। यह उच्च रक्तचाप की रामबाण औषधि है। इसका उपयोग उस या तो इसके बीज का चाय के रूप में, काढ़े के रूप में और अल्फा अल्फा को अंकुरित करके इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। पेट के रोगों की यह महाऔषधि है। अल्फा अल्फा का उपयोग पेट से संबंधित बीमारियों के इलाज के लिए किया जाता है। नियमित रूप से थोड़ी मात्रा में अल्फा अल्फा के बीज का अगर सेवन किया जाए तो पेट संबंधी सारी बीमारियों से निजात मिलता है और शरीर के इम्यूनिटी सिस्टम को यह मजबूत करता है। अल्फा अल्फा का इस्तेमाल उसके बीज का चाय के रूप में किया जा सकता है या इसे अंकुरित करके भी इसका सेवन किया जा सकता है। मोटापा में इसका उपयोग, अगर आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो अल्फा अल्फा के बीज को अंकुरित करके इसे ज़रूर सेवन करिए। यह यह स्वादिष्ट विकल्प है। अल्फा अल्फा स्प्राउटेड एक आदर्श कम कैलोरी का आहार है। यह चीनी, वसा, संतृप्त वसा या कोलेस्ट्रॉल इन सब चीज़ों से मुक्त होता है और यह एक बहुत शक्तिशाली पौष्टिक औषधि का काम करता है। इसमें फाइबर और प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, इसलिए इसको खाने के बाद आपको परिपूर्णता का एहसास होगा और आपका, आपको पेट को भी तृप्ति मिलेगी और इसके शक्तिशाली विटामिन्स और मिनरल्स आपको स्वस्थ करेंगे और आपका मोटापा भी धीरे धीरे कम होने लगेगा। सफ़ेद दाग के इलाज में, सफ़ेद दाग में अल्फा अल्फा या रिजका को 100 ग्राम की मात्रा में लेकर 100 ग्राम ककड़ी का रस मिलाकर अगर उसका सेवन किया जाए तो कुछ ही हफ्तों में सफ़ेद दाग से आराम मिलता है। ये सब आजमाए हुए नुस्खे हैं, इनका उपयोग ज़रूर करें। और अल्फा अल्फा ये एक ऐसा पौधा है जो धरती पर वरदान माना गया है, तो इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए और अपने स्वास्थ्य को ध्यान ध्यान दीजिए और योग और प्राणायाम और कसरत भी नियमित रूप से ज़रूर करें। तो आप इन सब शक्तिशाली उपायों का उपयोग करिए और स्वस्थ और सुखी रहिए। धन्यवाद।